नमस्कार दोस्तों, स्वागत है चैनल पे। दोस्तों आज हम electromagnet बनाना सीखेंगे, वो सही तरीके से उसको बनाना सीखेंगे। हम क्या-क्या गलतियाँ करते हैं वो हम आज जानेंगे। देखिए दोस्तों, electromagnet के लिए एक तो हमें लोहे की रोड चाहिए, कील चाहिए, जो आप अच्छी तरीके से देख लीजिए मैग्नेट लगा के, वो एकदम लोहे की होनी चाहिए। कई चीज़ें होती है दिखती लोहे की लेकिन अंदर से दूसरे मेटल की होती है। और दोस्तों एक दूसरी चीज़ चाहिए हमें कॉपर वायर, यानी कि आपको इंसुलेटेड कॉपर वायर चाहिए, चाहे वो कॉपर की हो या ना हो, लेकिन उस पर इंसुलेशन किया हो, होना चाहिए, चाहे वो अंदर से एल्यूमिनियम की हो। कॉपर वायर देखिए दोस्तों, इंसुलेशन का मतलब ये होता है कि कोई भी आप वायर देखेंगे तो उसके ऊपर प्लास्टिक का एक कवर चढ़ा हुआ होता है, और जो प्लास्टिक का कवर चढ़ा हुआ होता है उसको जैसे हम हटाएंगे तो वो जो चीज़ हटने के बाद में अंदर जो निकलती है वो कॉपर वायर होती है, और उसके ऊपर जो चढ़ी हुई होती है वो उसका इंसुलेशन होता है। यानी कि जब हम किसी तार को छूते हैं तो हमें करंट आता है, लेकिन जब उसके ऊपर हम प्लास्टिक का कवर चढ़ा देते हैं तो वो इंसुलेटेड हो जाता है, उसको हम फिर छू सकते हैं। लेकिन जैसे ही हम उस वायर को छील लेंगे तो अंदर से आपके कॉपर वायर निकल जाएगा, और ऊपर कॉपर वायर के ऊपर जो प्लास्टिक का कवर होता है उसको इंसुलेशन कहते हैं। वो सभी के अंदर कुछ इस तरीके से ही चढ़ा हुआ होता है। तो हमें इंसुलेशन कॉपर वायर चाहिए। देखिए दोस्तों, ये जो वायर है ये भी इंसुलेशन वायर है। अगर आप बिना इंसुलेशन वायर के कॉप वायर लेंगे, कॉपर वायर लेंगे तो काम नहीं करेगा। देखिए दोस्तों, काफ़ी पतली परत इसके ऊपर चढ़ी होती है वायर के ऊपर। आप जैसे इसको हटाएंगे तो अंदर आपको एक वायर दिखने लग जाएगा जिसके ऊपर इंसुलेशन हटा हुआ रहेगा। तो हमें सिर्फ इंसुलेशन वाला ही कॉपर वायर चाहिए, कुछ इस तरीके से। ये जो वायर है ये आपको इलेक्ट्रिक की दुकान पे मिल जाएगा, जो मोटर वाइंडिंग का काम करते हैं। तो आप उनसे जाके बोलिएगा कि हमें बत्तीस नंबर, उनतीस नंबर, अट्ठाईस नंबर तक का कोई भी गेज का वायर हमें दे दे। लगभग हमें तीन मीटर वायर चाहिए। तीन मीटर, मीटर वायर को हम अपने कील के ऊपर लपेटेंगे। देखिए दोस्तों, इस तरह का वायर भी आप काम में ले सकते हैं, लेकिन इसके ऊपर जो इंसुलेशन होता है काफ़ी मोटा होता है। आप तीन मीटर इसमें लपेटेंगे तो काफ़ी बड़ा हो जाएगा, मोटा हो जाएगा, और वायर काफ़ी दूर दूर में हो जाएगी, तो उसका जो मैग्नेट होगा वो अच्छी तरीके से नहीं बन पाएगा, और वो प्रॉपर आपकी जो स्ट्रॉन्ग जो होता है चिपकने का जो, वो नहीं हो पाएगा। तो दोस्तों इसी के लिए हम ये कॉपर वायर लेंगे। और इसको देखिए दोस्तों, ये मैंने मोटी कील है, इतनी मोटी कील के ऊपर हमको अगर नहीं लपेट लेंगे तो काम नहीं करेगा। हमें ये बारीक कील चाहिए, ये मशीनी स्क्रू है, तो इसके ऊपर हम तीन मीटर वायर लगभग तीन मीटर वायर इसके ऊपर लपेटेंगे और लपेटने के बाद हमें जो घड़ी का सेल होता है वही हमें इस्तेमाल करना है। हमें नाइन वोल्ट की बैटरी यूज़ नहीं करनी है। और जैसे हम इसके जो दोनों टर्मिनल है उसको पहले स्क्रैच कर लेना है आगे से, ताकि वो जो कॉपर वायर है अंदर का उसी में हमें करंट सप्लाई करनी है। देखिए दोस्तों, ये इस तरीके से चिपक रहा है और आप कॉइन चिपकाएंगे तो भी उसके ऊपर चिपकेगा, लेकिन जो वायर के जो दोनों एंड है उसको हमें स्क्रैच कर लेना है और अंदर से जो कॉपर वायर होता है वो निकाल लेना है, क्योंकि अगर आप उसको बिना स्क्रैच करे अगर अपने बैटरी से टच करेंगे तो वो प्रॉपर उसमें अपना करंट होगा, फ्लो नहीं हो पाएगा और मैग्नेट नहीं बन पाएगा। देखिए दोस्तों, आप कोई भी जैसे एक का सिक्का है, ये नया छोटा वाला एक का सिक्का है, उसको भी पूरा लोहे का ही होता है, तो वो भी कील के ऊपर चिपकेगा। ध्यान रखना है दोस्तों, आप जो वायर बैटरी पे टच करेंगे वो उसको अच्छी तरह से स्क्रैच कर लीजिएगा, अंदर से जो चमकीला वायर निकलेगा वही बैटरी पे टच होगा। तो दोस्तों, कैसा लगा मेरा प्रोजेक्ट प्लीज़ कमेंट जरूर करिएगा। धन्यवाद।